किसान अंदोलन लगातार चल रहा है हाला कि 26 जनवरी की जो घटना हुई थी उसके बाद किसानों का यहां से जाना शुरू हो गया था लेकिन राकेश टिकैट के जब आसु आए तो मानो एक तरह से किसान अंदोलन को एक बाद फिर से जान आ गई हो हाला कि आज राज्यसबा में भी प्रदान मंत्री नरेंदु मोदी ने किसानों को लेकर बात की थी और उन्होंने किसानों से खास तोर पर अपील की है कि वो या अंदोलन जो है वो खत्म कर दे और प्रदान मंत्री मोदी ने ये तक का आए कि चीज के लिए हम बैठे हैं वो काम हमारा पूरा नहीं होगा तो अंदोलन खत्म कैसे करें पहली बार तो हमारी सर्ते हैं हमारे जो 26 जनवरी पर हमारे आदमी पकड़े गए हैं उन्हें रिहा कि राजा अगर वे दोसी नहीं है जब से पहली मांग तो हमारी वो है उसके वा यह बिदेशी आर्मी नहीं है यह की इनकार मीं नहीं है हम लोगों वी वादा किया था सरकार से कैम किसी तरह का जो है वो शांतिपुन तरीके से ट्रेक्टर परेड निकालेंगे लेकिन उसके बाद जो ही तो किसी से नी चुपी है तो इसलिए उन्हों ने चैनल वर उने वाला था जो आप लोगों ने चक्का जाम का एलान किये तो उसी को लेको उन्होंने अतियाद बरते थे तो हमारा विच्छा एक ट्रक्ट पीछ चाने पीच्छ चले गया उसे जिल्ली में कुछ यात्रा करता है कि सांट तो अपने गाउं से हैं और जिदर टेक्स ते जाने हुज़र चले गया लेकिंगे हिंसा करने वारे जो यह वो सरकार के आदमी थे कोई और आदमी नहीं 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 राकेश टिकाइज जी कह रहे हैं कि एक तरफ तो वो कहते हैं कि प्रधानमं अगर जो जनता के लईया कानून है और जो जनता के लिए जनता हुआ चाहना रही तो यह मताय को अपमान लेकर आगर यह पिर भी करते हैं तो हम उनको अपमान को कुछ करेंगे। लेकिन उन्हें हुआ लिए नहीं ता करा है आज जो प्रदाम अंदी मोदी ने राज्यसभा में बोला है कि किसानों को आंदोलन जो खत्म कन देदां चाहिए तो आप प्रदाम अंदी मोदी की सपील को मानेंगे देख वेटी अब ही पहले पूछ रही थे जैसे एक पत्रकार कि देखो जब को कहने आज राज्यसभा में बोले कही है सोचवे की बात है मेरी बास के राज्वा में उन्हें कि बात कही है कि Emsp ही समझयो बात ही पहलती ही आई ना और है और रहे गी यह यह तो कह रहे हैं, अब तु एक बावता बेटी हमें, जो हो, है और रहे गो, सही बात, यहां में कोई वत्म ना हैं, जब सही पे तो कानून बनाना रहे, जब बात ही सही है, तुम कह रहे हो के हो, है, रहे गो, तो यहां से बड़ी बात और काह सके, जब सही है, सही पे त एक पर गानों सुने हो मैंने कि सोचो यदी ऐसा हो तो क्या हो है मैं देशवासियों से भी कहता हूँ सोचो कदी ऐसा हो तो क्या हो हम तुम एक कमरे में बंद हो और चावी खोजाए आप समझे यह गुडिया यह समझे यह नहीं समझे आप चुप प्रोण है वाके बाद में यह मेरा कहने का है कि जब कानून कानून कह रहा है पहले ते इंजाम है को है कि भंदार भर दिये अव दाल गेहूं सब्जी जो देश यानि जो कज बहेंगे वह तो बवाएंगे हम पर वह कॉंटेक्ट गी तो है कुई बवाएंगे और गो अपने यह भल लेंगे तो फिर गुई ना सोचो अगर ऐसा हुआ कि एक में ही बंद है को सबसोदा तो बेटी पूरो देश वह चावी बारे ढूर तो पर रहेगा कि चावी है कहां सोचो यदि ऐसा हो तो क्या होगा चलिए अब और किसान में सब मौजूद है उनसे बात करते हैं आज राज्यसभा में जो प्रदान मंत्री ने संबोधन किया उसमें प्रदान मंत्री ने ये भी कहा है कि किसानों ने बताया ही नहीं कि अंदोलन है क्यूं तो ऐसा है कि किसानों ने बताया ही नहीं कि अंदोल कर्षी मंतरी साब दो कह रहे हैं कि भी कोई समस्य है यह कानून के अंदर कोई भी गड़त नहीं है मगर सारे कानून निंग गड़त नहीं होते तो आज छह माँ से यहां बैठे मूदी जी को के मतलब हमारे किसान लोग जो सडक पर बैठे हुए हैं यह किस लिये बैठे हुए ही हैं मीडिया के बाद हम से भी पता नहीं चला अभी तक बोल ले के किसान उनने हमको बता इन नहीं है तो यह कहां की नीती है अच्छा राकेश टिकैट जी ने ये काए कि ये अंदोलन जो है वो दो अक्टूबर तक चलेगा तो क्या राकेश टिकैट जी आप सब जो यहां पे पिछले दो महीने से बैठे हैं ज्यादा का समय भी हो गया है आप लोगो को भरोसा नहीं है कि सरकार को भरोस होता हो तो अब ताहीं फैसलों है जाता हो तब तक हमारे मुखिया को आदेश यहां रहेगो तब तक ही धन्नों रहेगो चार साल चलियो चार साल चलियो कानून बापस नहीं होंगे तब तक यहां ते हम अटवे बारे ना आए चलिए मेसत और कुछ किसान भी चीत करेंगे